रावनी, सुपरनेचुरल और थ्रिल से भरपुर मुवीज देखने का शौक है क्या आपको? अगर है तो आज एक भयंकर थ्रिलिंग मुवी बताती हूँ आपको अज़ादेवगन और आर माधवन जैसे मंजे हुए कलाकारों से सजी फिल्म शैतान जिसके ट्रेलर के आते ही उमीद लगाई चा रही थी कि फिल्म में दम जरूर होगा काले जादू, वशीकरण और अंध विश्वास की अलग ही टरावनी दुनिया में ले जाने वाले ट्रेलर ने सोशल मीडिया पर खुब प्रशन सा बचोरी थी फिल्म शुक्रुवार को रिलेज हो चुकी है, इस फिल्म की लेंध दो गंटे पारा मिनिट की है फिल्म शैतान में दिखाये गया है कि अजय देवगन अपने परिवार में पत्नी जियोती का बेटी जान की बोरिपाला और बेटे अंगद राज के साथ हसी खुशी जिन्दकी जी रह होते हैं, लेकिन अचानक से उनकी जिन्दकी में भूचाला जाता है एक दिन वे चुटिया मनाने के लिए अपने फार्म हाउस जाने की प्लानिंग करते हैं और वहां चारे ओटे तबी रास्ते में एक ढाबे में उनकी मुलाकात आर माध्वन से होती है जो एक सरण और भरोसे मंद इंसान दिखता है और कबीर यानि अजय देवगन के परिवार का भरोसा जीतने में काम्याब हो जाता है यही से कबीर और उसके परिवार की मुश्किले शुरू हो जाती है वन्राज यानि की आर माध्वन जानकी को एक खास तरका लड़ू खिलाकर उसे पूरी तरीके से अपने वश में कर लेते हैं यही नहीं वो जबरदस्ती कबीर के फार्म हाउस में भी गुश जाते है अब वन्राज काले जादू के दम पर जानकी से जाननेवा हरकते कराने रगता है क्या कबीर वन्राज के मायावी चंगुल से अपनी बेटी को बचा पाते हैं या नहीं यही इस फिल्म की कहानी का क्लाइमेक्स और इसी तरह कहानी आगे रुख करती है आर्मादवन इस फिल्म के सबसे बड़े सर्प्राइजिंग अलिमेंट है उन्हें इस तरह की करदार में देखना एक अलग ही अनुभव है आर्मादवन ने पूरी फिल्म अपने कंदों पर उठाई ऐसा ही इस फिल्म को देख कर लगा अजय देवगन के फैंस थोड़े निराश होंगे क्योंकि उन्हें आर्मादवन के मुकाबले उतना दमदार रोल नहीं मिला है फिर भी उन्हें अपने रोल के साथ जस्टिस किया है वैसे अजय देवगन ने खुद आर्मादवन को प्रियरिटी पे रखा और उन्हें जादा रोल गिया है विकास बहलदवारा निर्देशित यह फिर्म 2023 में रिलीज हुई कुछराती साइकोलोजिकल थ्रीलर फिर्म वर्ष का रीमेक है जिसे काफी सराहा गया था फिर्म का एक-एक सिन सिरहन पैदा कर देगा अगर आप सच में डरामनी मुवीज के शोखिन है और सच में आपको डरामनी थ्रिल सुपरनेचरल मुवीज देखना पसंद है तो यह मुवी आपके लिए बेस्ट मुवी साबित होगी क्योंकि पिछले नमबे समय से बॉलिवुट में ऐसी कोई मुवी रिलीज नहीं हुई है जो इतनी थ्रिलिंग हो और इसके स्टार कास्ट पी एक से बढ़कर एक है सारे ही मंजिविक अलाकार है और आर मादवन पहली बार एक अलग ही अंदाज में नज़र आने वाले है वो शैतान के रूप में नज़र आने वाले है और अगर आप आर मादवन, अजय देव गन, जयोती, का, चान की सभी के फैन है तो यह मुवी देखना तो बलकुल बनता है मैं तो रुकमेंट करूँगे यह मुवी ज़रूर देखनी चाहिए जिन्हें ऐसी मुवी देखना पसंद है